स्टार्टिंग से ही? हाँ ठीक है सर। मैं सिलेबस, हाँ पूरा सिलेबस। आप में से कितने लोग ऐसे हैं जिनको अपना सिलेबस याद है? कोई नहीं? मैं एक कॉमन सिलेबस लिख देता हूं, एक बार देख लो आप। सेकेंड ग्रेड और 1stgrade है ना, दोनों ही है, बाकी लोग नहीं है, सभी लोग सेकेंड ग्रेड के और 1stgrade दोनों ही लोग हैं ना, ठीक सा। एक ज्योग्राफी में है वर्ल्ड ज्योग्राफी, विश्व का भूगोल, राइट। इसमें आपको पढ़ना है महाद्वीप, महासागर और पढ़ना है आपको विश्व में पवन तंत्र, विंड सिस्टम, और चौथा पॉइंट है यहां पर पर्यावरण समस्या। ये सेकेंड ग्रेड का सिलेबस है ना। कितने टॉपिक है आपके पास? चार, महाद्वीप, महासागर, पवन तंत्र और पर्यावरण समस्या। सेकेंड पोर्शन हमारे पास रहेगा इंडियन ज्योग्राफी, भारत। भारत में आपको पढ़ना है स्थिति एवं विस्तार, जलवायु, अपवाह तंत्र, बायोडायवर्सिटी, जैव विविधता, ऊर्जा संसाधन, कृषि एवं उद्योग की बदलती प्रवृत्ति। ये कहां से पढ़ना है आपको? इंडियन ज्योग्राफी से, ठीक है। ये कहां से पढ़ना है आपको? इंडियन ज्योग्राफी से, राइट ना। ये सेकंड ग्रेड का सेल। फिर हमारे पास रहेगा राजस्थान का भूगोल। राजस्थान के भूगोल में आपको क्या-क्या पढ़ना है? स्थिति एवं विस्तार, भौतिक प्रदेश, जलवायु, अपवाह तंत्र। अपवाह तंत्र मतलब सिंचाई, झीलें, सब इसमें इंक्लूड है ना। खनिज संसाधन, इसमें ऊर्जा संसाधन इंक्लूड है ना, अलग से नहीं लिख रहे हैं ऊर्जा संसाधन। खनिज मतलब धात्विक अधात्विक ऊर्जा संसाधन सब इसमें शामिल है। राजस्थान के उद्योग।
परिवहन, कृषि, पशु संपदा, पर्यटन, राइट। ये आपका सिलेबस है लगभग लगभग, है ना। टोटल सिलेबस आपके पास ये। इसमें दो चीजें क्लियर अपने पास, जो आपने अपवाह तंत्र लिखा है इसी में सिंचाई, राजस्थान की झीलें इंक्लूड है, खनिज संसाधन लिखा है इसी के साथ क्या इंक्लूड है, ऊर्जा संसाधन, है ना, अलग से नहीं। उद्योग है, परिवहन है, कृषि, पशुपालन और पर्यटन, ये आपका मोटा मोटा सिलेबस है। अगर आपने 2012 की सेकंड ग्रेड हुई जो 13 में होती है, 2016 में सेकंड ग्रेड हुई है और 2018 की सेकंड ग्रेड और अभी लास्ट वाली सेकंड ग्रेड, अगर आपने पुराना पेपर देखे होंगे तो सेकंड ग्रेड में जीके जीएस कितने प्रश्न होंगे, 100। कितने नंबर के होंगे, 200। अगर आपने गौर से देखा होगा तो आप देखना आपके पास 20 प्रश्न तो हैं शिक्षा मनोविज्ञान के, बाकी 80 प्रश्न हैं जीके के, और उन 80 में से आप नोट कर लेना चारों प्रश्न, एवरेज आप निकालोगे तो ज्योग्राफी के प्रश्न आप देखना आज ही घर जाकर, ये आपने देखे होंगे तो कम से कम 35 से लगाकर 38 प्रश्न एवरेज बैठेंगे। किस सब्जेक्ट के बैठेंगे, ज्योग्राफी के। सब सेकंड ग्रेड में सबसे ज्यादा जो आपको पढ़ना है क्या पढ़नी है, ज्योग्राफी। इसलिए नहीं कि मैं पढ़ाता हूं इसलिए मैं अपने सब्जेक्ट की इंपॉर्टेंस दे रहा हूं, आप खुद पेपर चेक करना। सबसे ज्यादा आपको ज्योग्राफी पढ़नी है, वर्ल्ड ज्योग्राफी है, इंडियन ज्योग्राफी है और राजस्थान। जबकि हिस्ट्री में आपको इंडिया नहीं पढ़ना है, पॉलिटी में आपको इंडियन पॉलिटी पढ़नी है, राजस्थान पढ़ना है ना, आप चेक करना अच्छे से। अब जो हम एवरेज मान लेते हैं, चलो सबसे कम जो प्रश्न आएंगे वो कितने आएंगे, 35। उस 35 में से मैक्सिमम जो प्रश्न आएंगे वो आएंगे 20 से लगाकर 22 कहां से आएंगे, राजस्थान की ज्योग्राफी से, सबसे ज्यादा प्रश्न। यहां से जो प्रश्न आएगा पवन तंत्र, हमेशा दो प्रश्न फिक्स आएंगे आएंगे। पर्यावरण समस्या में जो कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज होती है, अंतर्राष्ट्रीय जलवायु परिवर्तन सम्मेलन होता है, वहां से एक प्रश्न आता है, एक प्रश्न वहां से आता है। महासागर और महाद्वीप दोनों मिलाकर अधिकतम कितने प्रश्न हैं, दो। तो यहां से मोटे मोटे कितने प्रश्न आते हैं, पांच, और हो सकता है छह आ जाए, पांच से छह। इंडियन ज्योग्राफी, यहां से भी स्थिति विस्तार से प्रश्न मुश्किल आता है। जलवायु और जलवायु में जो मानसून सिस्टम है, आपको सिलेबस में मानसून सिस्टम लिख रखा है, उससे प्रश्न आते हैं और एक से दो प्रश्न आते हैं। एक से दो प्रश्न ड्रेनेज सिस्टम का, यहाँ हंड्रेड परसेंट एक प्रश्न आएगा, यहाँ पर भी एक प्रश्न, यहाँ पर भी एक प्रश्न। तो मोटा मोटा आपके पास दो दो और एक गिनो तो पांच से सात प्रश्न यहाँ मान लो आप, अधिक से अधिक। ये आपके पास मोटा मोटा। और 22 प्रश्न कहां से अपने पास, राजस्थान से। ये सिलेबस 1stgrade वालों को तो केवल और केवल क्या पढ़ना है, राजस्थानी पढ़ना है। इसके अलावा 1stgrade में पर्यावरण समस्या पढ़ना है, वो साइंस में पढ़ना है, और भारत की जनसंख्या पढ़ना है, वो नवीनतम या करंट में पढ़ना है, समसामयिकी में पढ़ना है, राइट। ये आपका टोटल ऑल ओवर सिलेबस है। हम्म?
ज्योग्राफी जहां से शुरू होती है, ज्योग्राफी एक ऐसा सब्जेक्ट है कि अगर एक टॉपिक आपको बहुत अच्छे से समझ में आता है ना, तो दूसरा टॉपिक उसी पर निर्भर करता है। अगर आपको बहुत अच्छे से, बहुत बढ़िया से टॉपिक समझ में आ जाए राजस्थान के भौतिक प्रदेश, तो जीवन में कभी भी आपको खनिज और ऊर्जा संसाधन रटने की जरूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि आपको ये ध्यान है कि अरावली का निर्माण कैसे हुआ है और अरावली बनी तो अरावली का विशेषता क्या क्या है। जब अरावली की विशेषता और अरावली का निर्माण आपको कंप्लीट याद है तो फिर राजस्थान के सारे धात्विक खनिज क्षेत्र अपने आप याद हो जाएंगे। अगर आपको थार के मरुस्थल की उत्पत्ति के बारे में कहानी पता है तो फिर आपको किसी भी क्षेत्र में पेट्रोलियम, प्राकृतिक गैस, कोयला केवल और केवल कहां पढ़ोगे? थार के मरुस्थल। अगर आपको दक्षिण पूर्वी पठार विंध्याचल अच्छे से याद है कि कैसे इसका निर्माण हुआ है, तो आपको फिर चूना पत्थर केवल और केवल कहां पढ़ना पड़ेगा? दक्षिण पूर्वी पठारी क्षेत्र। जहां चूना पत्थर होगा वहां सीमेंट उद्योग होगा, तो चूना पत्थर के साथ साथ सीमेंट उद्योग भी याद हो जाएगा। स्थिति विस्तार में एक हमारे पास दो होते हैं, एक लेटीट्यूड होता है अक्षांश, एक देशांतर, और इसकी जो सीमाएं जो अभी बहुत बदली हैं, जिले बने नए, तो उनके संदर्भ में। लेकिन जब अक्षांश बहुत अच्छे से याद हो जाएगा आपको, तो फिर आपको कभी भी जीवन में क्या नहीं रटना पड़ेगा? जलवायु कभी नहीं रटनी पड़ेगी। क्या कारण है मार्च माह के बाद ही हमारे राजस्थान में ग्रीष्म ऋतु प्रारंभ होती है? क्या कारण है सितंबर के बाद ही हमारे यहाँ पर शीत ऋतु प्रारंभ होती है? तो उस डिपेंड करता है कि आप कौन से लेटीट्यूड पर स्थित हो। तो जब अक्षांश बहुत अच्छे समझ में आ जाएगा तो क्या समझ में आ जाएगा? जलवायु। और जलवायु बहुत अच्छे समझ में आ गया तो एक टॉपिक और रह गया यहाँ पर, वन संसाधन। शायद सेकंड ग्रेड में है या नहीं है मुझे नहीं आइडिया है, 1stgrade में तो है। तो जलवायु बहुत अच्छे समझ में आ जाएगा तो वन संसाधन यानी कि वन्य जीव, अभ्यारण्य, ये बहुत अच्छे से समझ में आ जाएंगे, राइट। तो ये आपका मोटा मोटा सेकेंड ग्रेड का सिलेबस है। 1stgrade का सिलेबस केवल क्या है? राजस्थान। ठीक है, आपके पास है सिलेबस, इसकी फोटो खींचने की जरूरत है? हाँ खींच लीजिए। ज्योग्राफी में बहुत सारे फोटो खींचेंगे अपन, बहुत, हाँ बहुत सारे, क्योंकि आपकी पीडीएफ क्रिएट होती जाएगी। हाँ हाँ, बिना मैप के आगे नहीं चलेंगे अपन। एक बार मोबाइल में ले लो, लिख लेना घर पर। हाँ करें स्टार्ट। तो सभी लोग राजस्थान पढ़ेंगे, पहले राजस्थान से शुरू करें अपन, ठीक सा हटा दें, ठीक सा।
जैसे ही आप ज्योग्राफी पढ़ना शुरू करते हैं तो आप तीन लाइनें पढ़ते हैं, जहां से स्टार्ट करते हैं। क्या पढ़ते हैं हम कि राजस्थान 23 डिग्री 3 मिनट उत्तरी या दक्षिण, उत्तरी अक्षांश से लगाकर 30 डिग्री 12 मिनट उत्तरी अक्षांश, राइट। ये लाइन सबसे पहले पढ़ते हैं अपन। इंडिया पढ़ रहे हो तो इंडिया में पढ़ते हो, भारत इतने डिग्री से लगाकर इतने डिग्री तक है। फिर आप दूसरी लाइन ये पढ़ते हैं, चाहे भारत हो या राजस्थान हो, राजस्थान 69 डिग्री उनसत्तर डिग्री 30 मिनट पूर्वी देशांतर से लगाकर 78 डिग्री 17 मिनट पूर्वी देशांतर पर स्थित है। इस स्थिति को हम कहते हैं राजस्थान की अक्षांश और देशांतर स्थिति। ज्योग्राफी में या थोड़ा सा सिस्टमेटिक रूप से आप बात करते हैं तो ये किसी भी राज्य देश के लिए टर्म होता है अवस्थिति, लोकेशन इंग्लिश में आप बोल सकते हैं। हम किसकी बात कर रहे हैं सर? राजस्थान की। अब सर इसको क्यों पढ़ना पड़ता है, क्यों सबसे पहले ज्योग्राफी यहां से शुरू होती है? अब आपने पढ़ रखा है, क्या पढ़ रखा है कि राजस्थान के ठीक दक्षिण में कितने जिले सर? बांसवाड़ा और डूंगरपुर, राइट। इसे रट, रट रखा है, अभी हम पढ़ नहीं रहे, जस्ट बात कर रहे हैं। राजस्थान के दक्षिण से कितने जिलों से? बांसवाड़ा, बांसवाड़ा जिले के ठीक मध्य से और डूंगरपुर जिले से। कौन सी रेखा गुजरती है? कर्क रेखा। कौन कौन से जिले से गुजर रही है? बांसवाड़ा। कितना किलोमीटर गुजरती है? 25। कितना किलोमीटर? 25। दूसरा जिला कौन सा है? डूंगरपुर। कितना किलोमीटर सर? 1 किलोमीटर। टोटल राजस्थान में कर्क रेखा की लंबाई कितना है? 26 किलोमीटर। ठीक सर। अब इस कर्क रेखा की जो वैल्यू है वो है 23 डिग्री और 30 मिनट उत्तरी अक्षांश, राइट। जबकि ये वैल्यू कितनी है? 23 डिग्री और 3 मिनट। आपको इस जीवन में कभी नहीं, सेकंड ग्रेड में ना, अगर जब ज्योग्राफी सब्जेक्ट की बात करें वो अलग बात है, इस जीवन में मैथ के स्टूडेंट को कभी नहीं पूछा जाएगा कि अक्षांश क्या होते हैं, कभी नहीं पूछेंगे कि जो अक्षांश है या लेटीट्यूड है ये क्या होते हैं, ये नहीं पूछेंगे आपसे। आपसे पूछेंगे क्या, कर्क रेखा राजस्थान के कितने जिलों से गुजरती है, ठीक, सूर्य की अधिकतम सीधी किरणें कर्क रेखा पर कब होती है? राजस्थान में सूर्य की सर्वाधिक सीधी किरणें कौन से जिले में होती है? राजस्थान का सबसे बड़ा दिन कौन सा होता है? <coughs> सॉरी, सर्वाधिक सबसे बड़े दिन की अवधि, लंबी अवधि कौन से जिले में होती है? ये प्रश्न पूछे जाएंगे आपसे। लेकिन जब तक आपको ये अक्षांश समझ में नहीं आएगा तब तक आपको ये, हाँ रटना है, बिल्कुल रट लो। 21 जून को सूर्य की अधिकतम सीधी किरणें कहां पर हैं? कर्क रेखा पर। ये रटने वाली बात है। लेकिन अपने को ये कॉन्सेप्ट क्लियर करना है कि क्यों 21 जून को ही सूर्य की अधिकतम सीधी किरणें हैं, क्यों 22 दिसंबर को ही सूर्य की अधिकतम तिरछी किरणें हैं, क्या कारण है सूर्य की अधिकतम सीधी किरणें कर्क रेखा पर ही रहती हैं, क्या कारण है सूर्य की अधिकतम तिरछी किरणें जो है 22 दिसंबर को ही रहती हैं। सबसे बड़ा दिन राजस्थान में कौन सा होता है? ओके, 21 जून सबसे बड़ा दिन राजस्थान के कौन से जिले में होता है? ओके, कितने लोग बांसवाड़ा के लिए राइट मैं ऑप्शन देता हूं। Number A Banswara, number B Dungarpur, number C Jaisalmer, number D Sriganganagar. 21 जून राजस्थान का सबसे बड़ा दिन बांसवाड़ा। कितने लोग हाथ खड़ा करो एक बार जल्दी से, बिना डरे, डरना नहीं है, विचार अभिव्यक्ति है। कोई नहीं, अभी तो बोल रहे थे। संविधान पढ़ोगे ना, उसमें एक आर्टिकल पढ़ोगे 19A, विचार अभिव्यक्ति। आप बोलने के अधिकार ही, मौलिक अधिकार आपको विचार अभिव्यक्त करना है, और अपनी क्लास में तो अधिकतम करना है, चुप नहीं रहना है। चलो, कोई बांसवाड़ा राइट नहीं कर रहा है? कोई भी नहीं, ठीक है। डूंगरपुर नहीं, जैसलमेर ठीक है, थोड़ा बढ़िया, 2 3, ठीक है। श्री गंगानगर ओके, मैं डूंगरपुर हटा देता हूं। डी बी ऑप्शन है धौलपुर। कितने लोग धौलपुर के लिए हाथ खड़ा कर रहे हैं? धौलपुर, धौलपुर बी, ठीक है। श्री गंगानगर वाला हाथ खड़ा करो। राजस्थान में सूर्य की अधिकतम सीधी किरणें बांसवाड़ा में है ना, और सीधी, और सबसे बड़ा दिन कहां बता रहे हो आप? श्री गंगानगर। सही है क्या ये? जो जो भी बात है, अगर तुक्का भी है लेकिन वो बात क्या है, सही है। अधिकतम सीधी किरणें कहां बोल रहे हो? बांसवाड़ा, लेकिन सबसे बड़ा दिन कहां होता है? श्री गंगानगर। और ये बिल्कुल सही बात है। क्यों होता है इसको हम समझेंगे, राइट। तो हम जो टॉपिक शुरू कर रहे हैं वो कर रहे हैं राजस्थान की अवस्थिति। एक बार लिखो, राजस्थान की अवस्थिति, लोकेशन ऑफ राजस्थान।
लोकेशन ऑफ राजस्थान, राजस्थान की अवस्थिति। ठीक है, मैं आपसे वापस कह रहा हूं, आपसे कभी नहीं पूछेंगे अक्षांश क्या होते हैं, लेकिन अक्षांश पढ़ना जरूरी है, क्योंकि अक्षांश अगर आपको समझ में आ गए, आपको राजस्थान की, भारत की जलवायु समझ में आ जाएगी, आपको विश्व का पवन तंत्र समझ में आ जाएगा। कितने टॉपिक क्लियर होंगे अक्षांश से? राजस्थान की जलवायु, भारत की जलवायु और विश्व का विंड सिस्टम, तीनों, और तीनों से हंड्रेड एंड वन परसेंट प्रश्न आते हैं। तो सबसे इंपॉर्टेंट पोर्शन हमारे पास क्या है? लेटीट्यूड या अक्षांश, इसकी बात करें, राइट। करें स्टार्ट। इस डायग्राम पर वापस आएंगे अपन, पहले अक्षांश समझेंगे तब। हमारे पास एक स्टार है निकटतम, पृथ्वी का निकटतम तारा कौन सा है? सूर्य। ये पृथ्वी का सबसे निकटतम तारा है। अब सूर्य से मैं एक काल्पनिक रेखा खींचता हूं, बिल्कुल एब्सोल्यूट सरल रेखा है, राइट। हमारी ज्योग्राफी में इस लाइन को कहा जाता है सिजगी, S Y Z Y G Y, थोड़ी अजीब सी स्पेलिंग है, ग्रीक टर्म में क्या कहा जाता है इसको? सिजगी। अब मुझे बताओ, सिजगी छोड़ो आप, तो गणित की भाषा में बताओ, एक सरल रेखा अधिकतम कितने डिग्री का एंगल रखती है? 180, राइट, 180 डिग्री। मैं इस 180 डिग्री पर किसी पॉइंट को, किसी बिंदु को ऐसे टिका दूं, जिस पॉइंट पर मैं इसको टिकाऊंगा क्या मैं उसको एक्सिस कह सकता हूं? अक्ष, राइट। ये पेन है, मैंने इसको इस पॉइंट पर टिकाया था, क्या इस पॉइंट का एक्सिस हो गया, ये अक्ष हो गया? जो अब 180 था वो कितने भागों में डिवाइड हो गया? 90, यस। अगर मैं इसको ऐसे ही इधर टिकाता हूं तो कितना डिग्री होगा? 90, और ठीक अपोजिट आता हूं तो कितना होगा? 90। भाई एक भाग यहां से अधिकतम कितना डिग्री हुआ? 90। ओके, अपोजिट ले लो, कितना होगा? 90, राइट। अब पृथ्वी को मान लो कि ये पृथ्वी है और पृथ्वी अगर इस एक्सिस पर ऐसे टिकी हो, एब्सोल्यूट ऐसे, तो पृथ्वी और इस सूर्य के बीच में अधिकतम कोण हमेशा कितना डिग्री होना चाहिए? 90 डिग्री होना चाहिए। इस एक्सिस पर इस प्रकार से अगर है तो ये 90 डिग्री का एंगल होना चाहिए। सूर्य और पृथ्वी के बीच में थोड़ी सी जानकारी आपको होनी चाहिए कि पृथ्वी और सूर्य के बीच का जो एवरेज डिस्टेंस है वो है चौदह पॉइंट पिचानवे करोड़ किलोमीटर। लगभग 15 करोड़ किलोमीटर दूर हमसे सूर्य है, फिर भी सूर्य आपको बिल्कुल स्पष्ट रूप से दिखाई देता है। सोचो कितना विशाल होगा तब 15 करोड़ किलोमीटर का डिस्टेंस आप तय करके उसको देख पा रहे हो, राइट। तो जितने भी हमारे पास, चाहे मरकरी ले लो।
बुध ले लो, शुक्र ले लो, पृथ्वी ले लो, मंगल, ये सारे जितने भी ग्रह, उन सभी ग्रह और उनके भी उपग्रह अगर अपन इंक्लूड कर देते हैं तो सभी का मास मात्र तीन परसेंट, बाकी 97 परसेंट मास किसके पास है? सूर्य के पास। अब जिसके पास जितना मास होगा उसका ग्रेविटी उतना ही अधिक होगा। अब कोई भी वस्तु होगी वो किसके ऊपर अट्रैक्ट करेगी? हमेशा ग्रेविटी के साथ। तो जितना ज्यादा गुरुत्वाकर्षण होगा समस्त आकाशीय पिंड उसके चारों ओर क्या करेंगे? चक्कर नहीं बोलोगे, परिक्रमा। चक्कर तो ऐसे टेढ़े मेढ़े हो सकते हैं ना भाई, गलियों के चक्कर होते कि नहीं होते? बहुत सारे चक्कर यहां लगेंगे तब जाकर सिलेक्शन होगा। परिक्रमा क्योंकि एब्सोल्यूट रेडियस है, त्रिज्या है, वो त्रिज्या कितनी है? चौदह पॉइंट पिचानवे करोड़ किलोमीटर, राइट। तो इस ऑर्बिट पर पृथ्वी सूर्य के चारों ओर क्या करती है? एक परिक्रमा करती है, राइट। इस परिक्रमा का जो पथ होता है इसे हम बोलते हैं ग्रेट सर्कल। क्या बोलते हैं इसको? ग्रेट सर्कल, दीर्घ वृत्ताकार। हमेशा पृथ्वी दीर्घ वृत्ताकार पथ पर सूर्य के चारों ओर परिक्रमा करती है, ठीक। अब एक इंपॉर्टेंट चीज, कोई झुकाव नहीं है तो हमेशा एंगल कितने डिग्री का है, राइट। अब मैं आपसे एक बात कह रहा हूं, बहुत सिंपल तरीके से समझना। ये पेन आपके साथ कितने डिग्री का एंगल बना रहा है? 90। अब इसको 10 डिग्री झुका दो तो शेष कितना रह गया? 90 में से 10 माइनस कर लोगे, कितना बचा? 20 डिग्री झुका दो तो, और अगर 23 एंड हाफ झुका दे तो माइनस कर लेंगे। यस, जितना डिग्री झुकी होगी उतना डिग्री का क्या करोगे? माइनस। दो चीजें ध्यान रखोगे, आप तो अच्छे से जानते हो वैसे। ये साइन है हमारे पास डिग्री का, किसका साइन है? डिग्री। वन डिग्री इज इक्वल होते हैं 60 मिनट, ठीक सा। वन मिनट इज इक्वल होते हैं 60 सेकेंड। मैं अगर 23 एंड हाफ बोल रहा हूं, इसका मतलब 23 डिग्री और 30 मिनट, ये भी बोल सकते हैं, या आप इसको ये भी लिख सकते हो, राइट। तो जिस समय इस पृथ्वी या पृथ्वी के समान अन्य ग्रहों का निर्माण हुआ होगा तो पृथ्वी जो है वो अपने ऑन एक्सिस, अक्ष के ऊपर कितना डिग्री झुकी हुई है सर? यस, तो पृथ्वी जो है वो बिल्कुल सूर्य के सापेक्ष में इसे सीधी नहीं है, वो अपने अक्ष पर ऑन एक्सिस कितना डिग्री, तो ऑन एक्सिस वो झुकाव रखती है 23 एंड हाफ, राइट। अब ये 23 डिग्री और 30 मिनट या साढ़े तेईस डिग्री पूर्व की ओर पृथ्वी झुकी हुई। पूर्व सर कैसे? एक्सिस यहां बन रहा था, यस, इस पॉइंट पर। अब ये झुकाव किधर हो गया? ईस्ट में। कितना डिग्री? 23 डिग्री और 30 मिनट, राइट। तो कोई एंगल नहीं बन रहा था तो अधिकतम कोण कितने डिग्री का था? 90 डिग्री। कितना डिग्री का झुकाव किया आपने? 23 डिग्री और 30 मिनट।
क्या मैं इस जीरो में से तीस घटा सकता हूं? नहीं। ओके साहब, तो मैं यहां से एक डिग्री उधार ले लूं, जैसे इधर लेकर आऊंगा कितना हो जाएंगे? साठ। ठीक सा, अब इधर कितना रह गया? 89 डिग्री। इधर कितना मिनट हो गया है? साठ मिनट। माइनस कितना डिग्री? तेईस डिग्री और तीस मिनट। जीरो में से जीरो, छह में से तीन, ओके। अगला साइन किसका है? डिग्री। नौ में से तीन, आठ में से दो, तो सूर्य और पृथ्वी के बीच में अधिकतम कोण कितना डिग्री का बनता है? साढ़े छियासठ डिग्री। जब यहां से कोई वेव्स निकलेगी ऐसे तो वो सीधी ऐसे निकल जाएगी, राइट ना। अब इस अक्ष पर नहीं आएगी, यहीं तक आएगी। सर इतना यहां क्यों नहीं आएगी? क्योंकि इतना आपने क्या कर दिया है? झुका दिया। इसलिए सूर्य और पृथ्वी के बीच में अधिकतम कोण कितना डिग्री का बनता है? साढ़े छियासठ डिग्री का बनता है। पहला कॉन्सेप्ट क्लियर कि पृथ्वी अपने अक्ष पर कितना डिग्री झुकी हुई है? साढ़े तेईस डिग्री। इसलिए सूर्य और पृथ्वी के बीच में अधिकतम कोण कितने डिग्री का है? साढ़े छियासठ डिग्री का, राइट। ओके, देन इंपॉर्टेंट चीज, ये पृथ्वी किसके चारों परिक्रमा कर रही है? ठीक है साहब, पक्का ना? ओके, क्लॉकवाइज या एंटी क्लॉकवाइज? Anti clockwise. घड़ी की सुई के विपरीत दिशा में एक दीर्घवृत्ताकार पथ पर पृथ्वी सूर्य के चारों ओर परिक्रमा करती है, राइट। तो अपन ठीक बीच में किसको बिठाते हैं? सूर्य को। ये सूर्य। अब मुझे बताओ कि एक, चाहे वो ग्रेट सर्कल हो जिसकी एक कोई एक भाग मैक्सिमम हो सकता है, तो ये दीर्घवृत्ताकार पथ पर अगर पृथ्वी परिक्रमा कर रही है तो इस परिक्रमा में अधिकतम 90 डिग्री के एंगल कितने बन सकते हैं? समकोण की स्थिति कितनी बन सकती है? चार ही बनेगी, क्योंकि 360 मैक्सिमम एंगल हो सकते हैं और उसमें समकोण की स्थिति कितनी हो सकती है? चार। तो क्या एक समकोण की स्थिति ये बन सकती है, इसके अपोजिट ये बनेगी, एक समकोण की स्थिति ये बनेगी और एक समकोण की स्थिति ये। मैक्सिमम समकोण कितने बने? चार। ओके, कितनी अवधि में? तो ये परिक्रमा अगर सपोज मैं यहां से स्टार्ट मानता हूं कि पृथ्वी ने आज फर्स्ट टाइम से यहां से परिक्रमा करना शुरू किया है, फर्स्ट इस पॉइंट से, तो इस पॉइंट से जब पृथ्वी ने परिक्रमा स्टार्ट की होगी तो कोई भी एक हमारे पास एक लोकेशन आ गई फर्स्ट, राइट। जब मैं अपने कैलेंडर में देखता हूं तो ये परिक्रमण की तिथि होती है यहां से फर्स्ट 21 मार्च, राइट। ये नॉलेज मेरे पास है, लेकिन क्या मैं इस पूरी पृथ्वी को आपकी कक्षा में लाकर, क्लास में लाकर समझा सकता हूं क्या? हाँ या ना? कि पूरी पृथ्वी उठा के लेकर आ जाऊं और देखो चलो सर हम खुद भी तो पृथ्वी पर ही हैं, राइट। जिस पृथ्वी की आप बात कर रहे हो उस पृथ्वी के बारे में थोड़ा सा नॉलेज आप ये ले लो कि ये जो पृथ्वी है इस पृथ्वी का केवल मैं आपसे कहूं कि जो मध्य से अगर एक लाइन खींचूं तो इसकी लंबाई भी होती है 12,756 किलोमीटर। कितनी लंबाई है? 12,756 किलोमीटर, राइट। इतने विशाल पिंड को किसी की कक्षा में ले जाकर हम प्रेजेंट नहीं कर सकते, तो इसका जो आकार है, शेप है, उस शेप को कहा जाता है जियोडिसी, गोलाब, राइट। क्या कहा जाता है? गोलाब। गोलाब सर ये क्या बला होती है सर? तो गोलाब एब्सोल्यूट गोल आकृति नहीं होती है, वो आकृति होती है जियोडिसी। एक टर्म है जियोडिसी ज्योग्राफी में। बहुत सिंपल सा आपको उदाहरण बताऊं मैं, इस आकृति को आप देखते हैं तो बेस्ट एग्जांपल है संतरे नुमा। पृथ्वी का जो शेप वो कैसा है? संतरे जैसा है, संतरे नुमा है। संतरा और गोल आकृति में क्या डिफरेंट है? आपने संतरे को गौर से देखा होगा तो उसका ऊपरी बिंदु और नीचे का बिंदु क्या होता है? थोड़ा सा चपटा होता है। ठीक पृथ्वी का भी नॉर्थ पॉइंट ये थोड़ा सा और साउथ पॉइंट ये, ये दोनों थोड़े से क्या है? चपटे। इसलिए इस आकृति को क्या कहा जाता है? गोलाब या जियोडिसी। और इसको रिप्रेजेंट केवल और केवल कौन कर सकता है? ग्लोब। तो मैं इस ग्लोब को काल्पनिक पृथ्वी मानता हूं। क्या मानता हूं? काल्पनिक पृथ्वी है। और इस ग्लोब को मॉडल बांधते हुए हमने ठीक ग्लोब के मध्य में से एक वैल्यू ली और इस वैल्यू को नंबर दिया जीरो डिग्री। क्या वैल्यू दी? Zero degree. इस जीरो डिग्री से पृथ्वी का निर्धारण, तो आपने इसे कह दिया इक्वेटर या भूमध्य। क्या कहा इसको? भूमध्य, मेडिटेरियन, राइट, ओके। अब मुझे बताओ कि अपनी इस क्लास में या आपकी कोई नोटबुक हो या कोई भी चीज हो, उस पर मुझे डायरेक्शन बनाना है। सपोज ये अपने पास हमेशा टॉप नॉर्थ को रिप्रेजेंट करेगा, बॉटम हमेशा साउथ को रिप्रेजेंट करेगा। अपनी क्लास के हिसाब से ये नॉर्थ है, ये साउथ है, राइट हमेशा ईस्ट होगा, लेफ्ट हमेशा वेस्ट होगा। ये फिक्स डायरेक्शन है, ठीक। अब समझना काम की चीज अपनी थोड़ी सी। सपोज हमारे पास ये पृथ्वी है और कोई झुकाव नहीं है, तो अधिकतम कोण हमेशा कितना बनेगा? मध्य में, बीच में रहेगा, राइट, ओके। अब मैं कह रहा हूं कि इसको आप झुका दो सर, कितना झुकाना है? तो जितना डिग्री झुकाएंगे उतना डिग्री का कोण क्या होता जाएगा? कम होता जाएगा, राइट। मैं आपसे कह रहा हूं कि इसको सर, इसको हटा देते हैं अपन एक बार की रफली काम कर लेते हैं। ये आपके पास है, कोई झुकाव नहीं है, तो आपके पास मैक्सिमम एंगल ही रहेगा। मेरे को 10 डिग्री झुका दो, 20 डिग्री झुका दो, तो जितना डिग्री झुकाओगे क्या सूर्य की किरणें उतने डिग्री तक होती जाएगी सीधी? यस, ओके। यही बात क्या इस पृथ्वी के लिए लागू हो सकती है?
अगर कोई झुकाव नहीं है तो हमेशा सीधी किरणें कहां होगी? मध्य में। अब मैं कह रहा हूं इस अक्ष पर इसको 10 डिग्री झुकाओ तो सीधी किरणें कहां होगी? 10 पर। 20 डिग्री झुकाएं सीधी किरणें कहां होगी? 20 पर। और अगर साढ़े तेईस डिग्री झुका दे तो सीधी किरणें कहां होगी? साढ़े तेईस डिग्री। इस इसका ये साढ़े तेईस डिग्री उत्तर होगा या दक्षिण होगा? जल्दी से बताओ। इस पॉइंट इसका मैं कह रहा हूं कोई झुकाव नहीं है तो हमेशा सीधी किरणें कहां पर है? बीच में। ऐसे देखो इसको, कोई झुकाव नहीं, सीधी किरणें कहां होगी? मध्य में। आप कह रहे हो दस डिग्री झुका दो, सीधी किरणें कहां होगी? दस पर। बीस डिग्री झुका दो, सीधी किरणें कहां होगी? बीस पर। और अगर साढ़े तेईस डिग्री झुका दे तो सीधी किरणें कहां होगी? साढ़े तेईस पर। साढ़े तेईस डिग्री पर ही क्यों सर? क्योंकि कितना डिग्री झुका है आपने? साढ़े तेईस। ये साढ़े तेईस डिग्री इस पॉइंट का नॉर्थ होगा या साउथ होगा? नॉर्थ। ओके ठीक है साहब, यहां से आगे बढ़े, इसी लोकेशन पर यहां लेकर आऊं मैं, कोई झुकाव नहीं है तो हमेशा सीधी किरणें कहां होगी? बीच में। अब 10 डिग्री झुका दो, सीधी किरणें कहां होगी? 10। 20 डिग्री झुका दो तो 20, और अगर साढ़े तेईस डिग्री झुका देंगे तो कहां होगी? साढ़े तेईस। ये नॉर्थ होगा या साउथ होगा? साउथ। तो वर्ष में एक बार इस पृथ्वी के ऊपर अधिकतम सीधी किरणें कहां तक हो सकती हैं? साढ़े तेईस डिग्री नॉर्थ में, और कहां हो सकती है? साढ़े तेईस डिग्री साउथ, यहीं तक हो सकती है। क्यों सर साढ़े तेईस डिग्री ही क्यों? क्योंकि पृथ्वी को कितना डिग्री झुकाया? साढ़े तेईस डिग्री झुकाया, राइट। अब 21 मार्च के बाद हम आगे चलते हैं, कितना? तो 21 मार्च और मार्च के बाद अप्रैल, मई, जून। कितना जून सर? तो यस, पृथ्वी आ गई यहां पर, और यहां पर जब पृथ्वी आई तो सूर्य की अधिकतम सीधी किरणें कहां तक होगी? क्या इस मध्य बिंदु पर होगी या उत्तर में होगी? कितना डिग्री उत्तर में हो सकती है? साढ़े तेईस डिग्री उत्तर में। सर साढ़े तेईस डिग्री उत्तर में ही क्यों? कितना डिग्री झुकाया? साढ़े तेईस। मार्च, अप्रैल, मई, जून। कितना जून? 21 जून, राइट। जुलाई, अगस्त, सितंबर। क्या पृथ्वी पुनः इस लोकेशन पर आ जाएगी? यस। सूर्य की अधिकतम सीधी किरणें पुनः जीरो डिग्री मध्य में। कितना सितंबर को? तेईस सितंबर। अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर। कितना दिसंबर? बाईस दिसंबर। ओके, कितने डिग्री तक झुकाया था आपने?
तो सूर्य की अधिकतम सीधी किरणें मध्य में होगी या साढ़े तेईस डिग्री पर होगी? ये साढ़े तेईस डिग्री उत्तर में होगा या दक्षिण में होगा? कौन सी तिथि को? 22 दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च। आ गए अपनी स्थिति पर, राइट। जब ये नॉलेज अपने को मिल गया कि पृथ्वी जो है वह सूर्य के चारों ओर क्या कर रही है, परिक्रमा कर रही है, और कौन से दीर्घवृत्ताकार पथ पर। कितने दिन में सर? एब्सोल्यूट 365 दिन। कितने आवर्स? 5। कितना मिनट? 48 मिनट, 48 मिनट। 5 घंटे 48 मिनट को हम राउंड फिगर में कितना लिखते हैं? 6 आवर। 365 दिन एक वर्ष, 365 दिन दूसरा वर्ष, 365 दिन तीसरा वर्ष। कितने घंटे बचते जा रहे हैं? 6, 6 और 6, 18। जैसे ही 365 दिन का चौथा वर्ष आएगा तो वर्ष हो जाए, दिन हो जाएंगे 366। इसलिए हर चौथा वर्ष क्या होता है? लीप वर्ष होता है। ठीक। अब दूसरी इंपॉर्टेंट चीज क्यों पढ़ना पड़ेगा? तो जो सूर्य की आप बात कर रहे हो, ये सूर्य आपसे कितना दूर है? अभी बात की थी आपने, 14.95 करोड़ किलोमीटर। मैक्सिमम ये 100% हाइड्रोजन था, वह हाइड्रोजन लगातार हीलियम में बदलता जा रहा है, और हीलियम में जब बदल रहा तो वो नाभिकीय संलयन क्रिया, राइट। इस नाभिकीय संलयन के द्वारा जो रेडिएशन निकलता है उसे ज्योग्राफी में तो हम कहते हैं इंसोलेशन। क्या कहते हैं इसको हम? इंसोलेशन। सामान्य आप साइंस वाले लोग इसे कहते हैं लाइट्स। और याद करो आइंस्टीन ने कहा था E is equal M C square, सबसे तेज गति प्रकाश की, 3 लाख किलोमीटर पर सेकेंड, राइट। 8 मिनट और 16 सेकेंड में ये आप तक आ जाता है। कितनी देर में? 8 मिनट और 16 सेकेंड में एब्सोल्यूट आप तक पहुंच गया। अब ये काम की चीज नहीं है। एवरेज ये लाइट जो आप तक गिरती है, ये लाइट आपको पर मिनट, एक मिनट में 1.93 कैलोरी एनर्जी देती है। कितनी देर में? प्रति मिनट। कितने इलाके पर? प्रति सेंटीमीटर स्क्वायर। एक सेंटीमीटर स्क्वायर पर आपको एवरेज एनर्जी कितनी मिलती है? 1.93 कैलोरी। अगर ये सूर्य की किरणें सीधी हो तो ये एनर्जी बढ़कर हो जाती है 2.4 कैलोरी। कितनी हो जाएगी? 2.4 कैलोरी। और अगर एनर्जी तिरछी हो, सूर्य किरणें तिरछी हो, तो एनर्जी घटकर रह जाती है 1.7 कैलोरी।
अब बताओ, जिस समय सूर्य की किरणें अधिकतम सीधी होगी आपको ऊर्जा अधिक मिलेगी या कम? ऊर्जा अधिक मिलेगी तो तापमान अधिक होगा या कम? अधिक होगा। उस एनर्जी से गर्म होंगे और गर्म होंगे तो पृथ्वी का तापमान क्या होगा? बढ़ेगा। अब ये एनर्जी अगर कम मिलेगी तो तापमान भी क्या होगा? कम। तो जिस समय राजस्थान में, भारत में अगर तिरछी किरणें होगी तो तापमान अधिक होगा या कम होगा? कम, सर्दी होगी। इसलिए सर्दी की धूप आपको क्या लगती है? अच्छी, क्योंकि एनर्जी कम है और इस एनर्जी की हमें जरूरत है। लेकिन जब गर्मी होती है तो सूर्य किरणें क्या होती है? सीधी, और ये बॉडी, हमारी बॉडी इस एनर्जी को एब्जॉर्ब नहीं कर सकती है, तो हमें वो गर्मी अच्छी नहीं लगती, राइट। हमारी पृथ्वी पर सबसे बड़े भगवान केवल यही है। ये एनर्जी आती है और इसी एनर्जी के जिनके पास क्लोरोफिल है, किसके पास है? अपने पास तो नहीं है, पेड़ पौधों के पास। ये क्लोरोफिल क्या करता है? इस एनर्जी के साथ CO2 लेता है, H2 लेता है, और ये एनर्जी को हम यहाँ कहते हैं फोटोन, और फोटोसिंथेसिस हो रहा है, प्रकाश संश्लेषण। इस एनर्जी ने C6H12O6 और ऑक्सीजन, ये C6H12O6 क्या है? भोजन, कार्ब्स, कार्बोहाइड्रेट बन गया, और साथ में क्या प्रोडक्शन हो गया? ऑक्सीजन। और अगर ये ऑयल सीड हैं तो फैट भी मिल जाएगी, और अगर ये दालें हैं तो आपको प्रोटीन भी मिल जाएगा। तो ये हमें मिलता है, और इसको देने वाला कौन है? सूर्य, राइट। हाँ, अब आते हैं अपन यहाँ पर। आज इसीलिए सूर्य सप्तमी मनाई जा रही है, है ना। अब आते हैं अपन यहाँ पर। अब बताओ, जितनी ज्यादा सीधी किरणें जीरो डिग्री पर होगी तो क्या ऊर्जा ज्यादा मिलेगी? जितनी ज्यादा सीधी किरणें साढ़े तेईस डिग्री पर होगी तो ऊर्जा ज्यादा मिलेगी। जितनी ज्यादा सीधी किरणें पुनः जीरो डिग्री पर होगी, यहां ऊर्जा ज्यादा है, और जब यहां सूर्य की किरणें हैं तो ऊर्जा ज्यादा है। क्लियर? ठीक सर। अब इस बात को आपको ये पता है, क्या 21 मार्च को सूर्य की अधिकतम सीधी किरणें जीरो डिग्री पर होती हैं क्या? हाँ या ना? यस। जब सूर्य की अधिकतम सीधी किरणें जीरो डिग्री पर होती हैं तो अधिकतम से अधिकतम तिरछी किरणें कहां तक पहुंच सकती हैं? साढ़े छियासठ डिग्री उत्तर, और कहां तक पहुंच सकती हैं? साढ़े छियासठ डिग्री दक्षिण। साढ़े छियासठ डिग्री उत्तर को निर्धारित किया। ये जिस ओशियन से गुजरता है उसका नाम है आर्कटिक। आपने नाम दे दिया आर्कटिक वृत्त। क्या कह दिया? आर्कटिक। साढ़े छियासठ डिग्री दक्षिण, तो आपने इसे नाम दे दिया अंटार्कटिका वृत्त, क्योंकि ये अंटार्कटिका महाद्वीप से गुजरता है अंटार्कटिका, ये आर्कटिक महासागर से गुजरता है आर्कटिक। ये बात कब की होगी? 21 मार्च। ओके सर, अब मार्च के बाद आगे बढ़ रहे हैं अपन।
अप्रैल, मई और जून। कितना जून? सूर्य की अधिकतम सीधी किरणें 21 जून को कहां तक हो सकती है? साढ़े तेईस डिग्री उत्तर या दक्षिण? उत्तर। सर साढ़े तेईस डिग्री ही क्यों? 24 डिग्री क्यों नहीं? 25 क्यों नहीं? 23 एंड हाफ ही क्यों? बताओ कि कितना डिग्री झुकाया था? साढ़े तेईस, तो वहीं तक सीधी। कौन सी तिथि को? 21 जून को। अगर बताओ जो इस कर्क रेखा पर स्थित है वहां दिन बड़ा होगा या छोटा? बड़ा। ग्रीष्म ऋतु होगी या शीत ऋतु? ग्रीष्म। तो क्या जीरो डिग्री से उत्तर में उत्तरी गोलार्ध होता है? यस। तो उत्तरी गोलार्ध में दिन बड़ा होगा या छोटा होगा? बड़ा दिन, तो सबसे बड़ा दिन। ओके, फिर इंपॉर्टेंट चीज, दिन बढ़ाएं एनर्जी ज्यादा मिलेगी या कम मिलेगी? ज्यादा। तो 21 जून ग्रीष्म अयनात, अयनात का मतलब सीजन, ऋतु। तो 21 जून उत्तरी गोलार्ध के लिए सबसे बड़ा दिन और जून का माह उत्तरी गोलार्ध के लिए सबसे ग्रीष्म, सबसे उच्च तापमान की स्थिति। क्या भारत भूमध्य से उत्तर में है या दक्षिण में है? पक्का? ओके। केरल भी उत्तरी गोलार्ध में ही है कि केरल दक्षिण में? उत्तरी में है, ठीक है। तो भारत के लिए कहीं आपने सेकंड ग्रेड में तो पढ़ना पड़ेगा इंडियन ज्योग्राफी पूरी। तो भारत जब आप पढ़ोगे तो भारत कितना डिग्री से? आठ डिग्री चार मिनट उत्तरी अक्षांश से सैंतीस डिग्री छह मिनट उत्तरी अक्षांश, राइट। और ठीक भारत के मध्य से साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश गुजर रहा है। अब बताओ भारत में सबसे बड़ा दिन कौन सा होगा? इक्कीस जून। भारत में ग्रीष्म अयनात कब होगा? इक्कीस जून। क्या मार्च माह के बाद भारत में सूर्य की किरणें सीधी होने लगती हैं क्या? सीधी किरणें होगी तो एनर्जी ज्यादा मिलेगी या कम मिलेगी? तो कौन सी ऋतु पड़ेंगे? तो क्या अभी ग्रीष्म ऋतु आने वाली है? यस। हमने समझने के लिए सूर्य को अप डाउन किया है, वास्तव में परिक्रमा कौन कर रही है? पृथ्वी, राइट। ओके साहब, अब आते हैं अपन डाउन, जुलाई, अगस्त, सितंबर। कितना सितंबर? यस, वापस आ गए आप तेईस सितंबर। क्या जो 21 माह की स्थिति थी वही स्थिति 23 सितंबर की भी है? सेम देख लो कि जो कंडीशन हमारे पास 21 मार्च की है, पहली कंडीशंस, क्या वही कंडीशन 23 सितंबर को भी है क्या? तो तीसरी कंडीशन ले लें, बीच में इसको डाल देते अपन सेकंड। तो पहली स्थिति और तीसरी स्थिति क्या है? बिल्कुल समान। ओके, 21 मार्च और 23 सितंबर को क्या जितनी तिरछी किरणें उत्तरी गोलार्ध में उतनी तिरछी किरणें दक्षिण गोलार्ध में भी है? यस। अगर तिरछी किरणें बराबर हैं तो दिन रात भी क्या होंगे? बराबर। बराबर दिन रात को ज्योग्राफी में कहा जाता है विषुव, ऑप्टिमम।
इसलिए जीरो डिग्री को हम कहते हैं विषुवत, इक्वेटर, क्योंकि 21 मार्च वसंत विषुव और 23 सितंबर शरद विषुव। इस समय पृथ्वी पर दिन रात एब्सोल्यूट 12 आवर्स का दिन और 12 आवर्स की रात होती है। इस कंडीशन को कहते हैं ऑप्टिमम, इस कंडीशन को कहते हैं विषुव, इसलिए जीरो डिग्री को नाम देते हैं विषुव। ठीक है सर, पृथ्वी के मध्य से हैं इसलिए भूमध्य। ठीक, अब चलते हैं अपन अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर। कितने दिसंबर? 22 दिसंबर। सूर्य की अधिकतम से अधिकतम सीधी किरणें कितने डिग्री तक? साढ़े तेईस डिग्री दक्षिण या उत्तर? दक्षिण। ठीक सब। अब यहां जैसे इंडिया के मध्य से ये है तो एक और देश है दक्षिण गोलार्ध में, देश भी है और अपने आप में कॉन्टिनेंट भी है, ऑस्ट्रेलिया, राइट। अब ऑस्ट्रेलिया में सबसे बड़ा दिन कब होगा? 22 दिसंबर। लेकिन हम तो सर नॉर्थ इंडिया में, नॉर्थ हेमिस्फीयर में, और जब उत्तर में हैं तो हमारे लिए सबसे बड़ा दिन 21 जून है। तो क्या इस कंडीशन में भारत में सीधी किरणें होगी या तिरछी किरणें होगी? तिरछी किरणें होगी, ये उत्तर में ज्यादा होगी या दक्षिण में? उत्तर में। केरल में तिरछी किरणें कम रहेगी, जबकि जम्मू कश्मीर में तिरछी किरणें अधिकतम। तो 22 दिसंबर को ऊर्जा ज्यादा मिलेगी या कम मिलेगी? कम। दिन बड़ा होगा या छोटा? सबसे छोटा दिन, राइट, ओके। क्या इस समय भारत में शीत ऋतु रहेगी? तो हम बोलेंगे शीत अयनात। ठीक सर। अब आप में से कितने ऐसे लोग हैं जो पहले ज्योग्राफी कोचिंग कहीं ना कहीं की है थोड़ी बहुत? ऐसे ही पूछ रहा हूं जनरल, कुछ भी नहीं पूछूंगा मैं। हाथ खड़ा करो, कहीं पहले कोचिंग की है थोड़ी बहुत ऐसे? हाँ हाँ, बहुत झूठ, आप ईमानदार हो इसलिए आपने हाथ खड़ा कर दिया। बहुत है, कहीं ऑनलाइन पढ़े होंगे थोड़ा बहुत तो गाइड वाइड पढ़े ना हम लोग। ठीक सा, बस बस। क्या कारण है साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश को कर्क कहते हैं? इसका नाम ट्रॉपिक ऑफ कैंसर क्यों है, है ना? इसका नाम ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न या मकर क्यों है, है या नहीं है? साढ़े तेईस डिग्री दक्षिण अक्षांश को मकर कहते हैं क्या? हाँ या ना? साढ़े तेईस डिग्री उत्तर को कर्क कहते हैं क्या? यस। चलो एक और चीज बताओ, 14 जनवरी को ही हम मकर संक्रांति क्यों मनाते हैं? सूर्य मकर, हाँ हाँ बोलो।
मकर राशि को पार करके, चलो चलो छोड़ो, 14 दिसंबर से लगाकर 14 जनवरी के बीच में, 14 दिसंबर से लगाकर 14 जनवरी के बीच में आपके घर पर शादी का कार्ड आया था क्या? बिल्कुल बंद। पापा ने गाड़ी वाड़ी खरीदने के लिए मना कर दिया? नहीं। और कोचिंग के लिए भी क्या कह दिया? नहीं, मलमास के बाद ज्वाइन करना। तो 14 दिसंबर से 14 जनवरी जो है वह मलमास क्यों होता है? तीनों चीज को समझना आप। इधर देखो, जिस समय आपका, सुन लो इधर, इधर आपका अपना एक नाम है सबका, और आपकी अपनी राशि भी होगी। किसी की राशि कर्क है, किसी की मिथुन है, किसी की तुला है, ऐसे है ना राशि, ठीक है। तो वो राशि क्या होती है उसको समझ लो, और इनका नाम कर्क और मकर ही क्यों उसको समझ लो, क्यों मलमास मनाते हैं उसको भी देख लो। इधर देखो, जिस समय पृथ्वी सूर्य की परिक्रमा करती है, ठीक उसी समय पृथ्वी सूर्य के समान अन्य स्टार ग्रुप होता है, तारा समूह होता है। उन तारा समूह की भी क्या करती है? परिक्रमा। इन तारा समूह को जैसे हम सिंधु घाटी सभ्यता पढ़ते हैं, वैसे एक सभ्यता होती है सुमेरियन, दजला फरात। इस सुमेरियन संस्कृति ने उसको नाम दिया राशि। क्या नाम दिया उसको? राशि। जिस तारे समूह का आकार तराजू जैसा है उसे कहा तुला, जिसका आकार धनुष जैसा है उसे कहा धनु, राइट। तो पृथ्वी प्रत्येक एक माह में एक राशि से गुजरती है। जब पृथ्वी यहां आती है तो 14 जून से लगाकर 14 जुलाई के बीच में पृथ्वी कर्क राशि से गुजरती। कौन सी राशि से? कर्क से। 14 जून से लगाकर 14 जुलाई के मध्य पृथ्वी कौन सी राशि से गुजरी? कर्क। और उस समय अगर आपका जन्म हो गया तो पंडित जी आपकी राशि कौन सी बताएंगे? कर्क। ठीक सा। अब उस समय जो दूसरे ग्रह हैं वो कहाँ हैं? सर बुध यहाँ हैं, शुक्र यहाँ हैं, और किस्मत खराब और मंगल और पृथ्वी दोनों कर्क राशि पर हो तो पंडित जी बोलेंगे ये लड़का या लड़की क्या है? मांगलिक है। क्या है? मांगलिक। क्यों? क्योंकि जिस समय पृथ्वी कर्क राशि से गुजर रही उसी समय मंगल ग्रह भी कर्क राशि पर, और दोनों बिल्कुल दोनों एक दूसरे की क्या है? 90 डिग्री पर। तो पंडित जी कुंडली में सबसे पहले किसको बिठाएंगे बीच में? मंगल, और कहेंगे कि आपकी राशि मांगलिक ग्रह से प्रभावी। इसलिए कुछ लोग क्या होते हैं? मांगलिक होते हैं, राइट। 14 जून से 14 जुलाई भारत में अधिकतम ऊर्जा मिलेगी या कम ऊर्जा मिलेगी बताओ? अधिकतम। जब आवश्यकता से अधिक ऊर्जा मिलती है तो इसे हम हमारे हिंदू मान्यता में कहते हैं अधिमास। कब से कब तक? 14 जून से 14 जुलाई। कौन सी राशि से गुजर रही थी? इसलिए इस अक्षांश को नाम दे दिया ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, कर्क अक्षांश।
हमारी बॉडी में भी जब किसी की बॉडी में अनलिमिटेड सेल ग्रोथ करने लग जाती है तो उस रोग को क्या कहते हैं? कैंसर, कर्क, वो इसीलिए नाम है उसका, राइट। ये अनलिमिटेड ग्रोथ का कॉन्सेप्ट है। आ जाए वापस। ठीक उसी प्रकार से पृथ्वी 14 जन दिसंबर से लगाकर, कब से? 14 दिसंबर से लगाकर 14 जनवरी तक कौन सी राशि से गुजरती है? मकर से। इसलिए इस अक्षांश को नाम दे दिया मकर अक्षांश। क्या नाम दे दिया? मकर अक्षांश। तो एक अक्षांश हो गया कर्क और एक अक्षांश हो गया मकर। क्लियर? अब बताओ, जब यहां सूर्य है तो हमें आवश्यकता से कम ऊर्जा मिल रही है या ज्यादा ऊर्जा मिल रही है? कम मिलेगी। कितनी मिलेगी? 1.7 ही। जब कम ऊर्जा होगी तो हमारे लिए अच्छा है या बुरा है? बुरा है। एटमॉस्फेयर में एनर्जी नहीं है तो हमारे सारे अच्छे काम क्या कर देते हैं? बंद। तो 14 कब? दिसंबर से कब तक? 14 जनवरी तक। भारत के संदर्भ में यह समय अच्छा नहीं है, इसलिए हम इस अवधि को कहते हैं मलमास। 14 जनवरी को सूर्य का क्या हो जाता है? उत्तरायण। सूर्य पुनः उत्तर की ओर जाना शुरू, ये सूर्य का उत्तरायण है। और जैसे ही सूर्य का उत्तरायण होता है, हम इस समय मलमास को समाप्त करके सारे मांगलिक कार्य शुरू कर देते हैं और दान पुण्य करते हैं। इसलिए हमेशा 14 जनवरी मकर संक्रांति। जब ये कॉन्सेप्ट आपको समझ में आ गया, राजस्थान पर बनने वाले कोई भी प्रश्न हो आप गलत नहीं करोगे। कितनी तारीख को कर्क रेखा पर सूर्य की सीधी किरणें हैं? 21 जून। कितनी तारीख को मकर रेखा पर सूर्य की सीधी किरणें हैं? 22 दिसंबर। क्लियर? ओके, अब इसी चीज को यहां लागू करो। देखिए आपको कितना समझ में आया, आप उत्तर दे देना। सपोज ये राजस्थान की अवस्थिति, कितना डिग्री अक्षांश राजस्थान? 23 डिग्री 3 से 30 डिग्री 12 मिनट। मान लेते हैं ये हमारे पास है 0 डिग्री और ये हमारे पास है 23.5 डिग्री दक्षिण अक्षांश। क्या नाम दिया था? मकर। क्लियर? कौन सी तिथि को सूर्य की अधिकतम सीधी किरणें मकर अक्षांश पर होगी? मुझे नहीं पता, अब आप बताओ। 22 दिसंबर। सूर्य जब 22 दिसंबर को मकर अक्षांश पर हैं तो राजस्थान में अधिकतम सीधी किरणें होगी या अधिकतम तिरछी किरणें होगी? तिरछी किरणें। ये अधिकतम तिरछी किरणें उत्तर में होगी या दक्षिण में होगी? उत्तर में। तो क्या 22 दिसंबर राजस्थान में सूर्य की सर्वाधिक तिरछी किरणें रहती हैं? हाँ या ना? तो क्या राज्य में सूर्य की अधिकतम तिरछी किरणें कौन सी तिथि को, डेट बता दो, 22 दिसंबर। तिरछी किरणें जितनी अधिक होगी दिन बड़ा होगा या छोटा होगा? तो राजस्थान में सबसे छोटा दिन 22 दिसंबर, राइट। प्रश्न पूछा उसने, राजस्थान का सबसे छोटा दिन कौन से जिले में होगा? बताओ जल्दी से। श्री गंगानगर। तो क्या राजस्थान का सबसे छोटा दिन श्री गंगानगर है? यस। जितनी ज्यादा तिरछी किरणें दिन उतना ही छोटा। क्लियर? ओके। लेकिन उसने पूछा नहीं, मुझे तो बताओ सर्वाधिक तिरछी किरणों वाले जिले अवरोही क्रम से, घटते हुए क्रम से। तो नंबर वन, नंबर टू मुझे नहीं पता है, Anupgarh, okay, Hanumangarh. Number third, okay, ध्यान रखना, अब याद रखना, श्री हनु अनूप बी। बताओ नंबर वन कौन होगा? हनु से, अनूप से, बी से। क्लियर? पांच प्रश्न। राजस्थान में कौन सी तिथि को सूर्य की अधिकतम तिरछी किरणें रहती हैं? ओके, सर्वाधिक तिरछी किरणों वाले जिले अवरोही क्रम से श्री हनु अनूप बी। श्री से, हनु से, अनूप से, बी से, ठीक सा। ओके, बाईस दिसंबर से आगे बढ़े। मार्च, कितने मार्च? अभी गर्मी आना शुरू हो जाएगी। ओके सब थोड़ा थोड़ा असर तो आज ही दिख रहा है। ठीक सा। अप्रैल, मई और जून, कितना जून? कौन सी तिथि को राज्य में सूर्य की अधिकतम सीधी किरणें होगी? तो सर्वाधिक सीधी, क्या मैं इसको लिखते लिख सकता हूं? सर्वाधिक लंबवत किरणों वाले जिले कौन सी तिथि को सर? इक्कीस जून। ओके, सर्वाधिक लंबवत किरणों वाले जिले अवरोही क्रम से, तो नंबर वन क्या है? बांसवाड़ा, कोई दिक्कत नहीं। Number two Dungarpur, number third, number four Udaipur. Okay, हमेशा याद रखोगे बी डी पी जे। क्या याद रखना है? B D P J. B से बांसवाड़ा, डी से, पी से, जे से झालावाड़, इधर ये वाला हिस्सा, तो जे से क्या आएगा? झालावाड़। तो कौन सी तिथि को राज्य में सूर्य की अधिकतम सीधी किरणें होगी? बी डी पी जे। कौन सी तिथि को? 21 जून। जितनी ज्यादा सीधी किरणें, क्या दिन बड़ा होगा? यस, सबसे बड़ा दिन कौन सी तिथि को है? 21 जून। अब सबसे बड़े दिन की अवधि श्री गंगानगर या बांसवाड़ा? बहुत पहले पूछा था, यहां ये पूछ रखा है श्री गंगानगर। क्यों सर? सीधी किरणें तो अधिकतम बांसवाड़ा में, फिर श्री गंगानगर क्यों? क्या दिन रात पृथ्वी के घूर्णन गति से बनते हैं? यस। और 21 जून को सूर्य की अधिकतम सीधी किरणें कहां हैं? बांसवाड़ा। ठीक है, पृथ्वी पर कहां है? पृथ्वी पर कहां है? साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश पर है या साढ़े तेईस डिग्री दक्षिण अक्षांश पर है? 21 जून को ये जीरो डिग्री, ओके, ये कर्क, आगे बढ़े 40, 60, 89 और चलेंगे तो 90 डिग्री, 90 डिग्री बिंदु आ जाएगा। यही बात दक्षिण में भी लागू होगी। अब बताओ, इस जीरो डिग्री से जितना उत्तर में जाते जा रहे हो, ये सर्कल छोटे होते जा रहे हैं क्या? हाँ या ना? यस। और सूर्य अभी कहाँ है सर? तो सूर्य है साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश पर, यहां सीधा है। दिन रात किससे बनते हैं? पृथ्वी की परिक्रमण से या पृथ्वी की घूर्णन से? घूर्णन से, ओके साहब। और जब पृथ्वी घूम रही है ऐसे पश्चिम से पूर्व की ओर, तो दिन रात बन रहे। अब बताओ, ये छोटे सर्कल जल्दी से पृथ्वी के सामने आएंगे, ये जो बड़ा सर्कल होगा ये पृथ्वी के सामने तेजी से आएगा? छोटा, क्योंकि पृथ्वी जैसे जैसे ऊपर जाएंगी छोटी होती जा रही है। अब ये लाइट ऊपर से पड़ रही है, तो सबसे पहले सामने कौन आएगा? जितना छोटा सर्कल होगा वो। अब कर्क रेखा से जितना उत्तर में जाओगे, क्या दिन की अवधि बढ़ती जाएगी? यस सर। ध्रुव पर तो कितना ही घुमाते जाओ, आप घुमाते जाओ, हमेशा क्या रहेगी? लाइट ही लाइट रहेगी। तो चौबीसों घंटे क्या रहते हैं? दिन। और एक देश है इसके ठीक पास में, नॉर्वे, जहां ठीक रात की 12 बजे सूर्योदय हो जाता है, इसलिए आप उसे क्या कहते हो? मध्य रात्रि का सूर्योदय का देश, क्योंकि उसका परिधि क्या है? छोटी, तो जल्दी से सामने आ गया ठीक 12 बजे। तो जितना आप कर्क रेखा से उत्तर में जाओगे, दिन क्या होते जाएंगे? बड़े होते जाएंगे, सबसे बड़े दिन। इसीलिए हम पढ़ेंगे वर्ल्ड ज्योग्राफी में, ध्रुवों पर छह माह के दिन और छह माह की रात। जब ये सूर्य इतना ऊपर शिफ्ट हो गया तो दक्षिण में तो सूर्य किरणें यहां से आगे जाएगी ही नहीं, तो यहां पर क्या होगी? रात। घुमाते जाओ, मैं इसे इसे घुमाता ही जाऊं, बॉटम क्या सूर्य दिखाई देगा क्या? नहीं। तो वहां पर क्या रहेगी? रात। यहां पर क्या होगा? दिन। इसलिए 21 जून को जितना आप कर्क रेखा से उत्तर में जाओगे, दिन की अवधि क्या होती जाएगी? बढ़ती जाए। इसलिए सबसे बड़ा दिन क्या राइट करोगे? श्री गंगानगर। बहुत सारे की कोचिंगों पर गाइडों में बांसवाड़ा लिखा हुआ है, गलत बात। बांसवाड़ा सूर्य की अधिकतम लंबवत किरण है, जबकि सबसे बड़ा दिन कब है? 21 जून, राइट, ओके। अब एक प्रश्न और, क्लियर?
जुलाई, अगस्त, सितंबर। कितना सितंबर? पुनः सूर्य कहाँ गया? 0 डिग्री। अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, राजस्थान में ग्रीष्म ऋतु या शीत ऋतु। मार्च, अप्रैल, मई, जून, राजस्थान में शीत ऋतु या ग्रीष्म ऋतु। हमें क्या अच्छे से समझ में आ गया? अक्षांश। तो हमें ऋतु भी समझ में आ जाएगी। ठीक, अब एक लास्ट प्रश्न, 21 जून को दोपहर की 12 बजे आपकी परछाई आपका साथ किस जिले में छोड़ देगी? 21 जून को दोपहर की 12 बजे आपकी परछाई आपका साथ कौन से जिले में छोड़ देगी? राइट, सूर्य जब सिर पर होगा तभी तो परछाई नहीं होगी, और एब्सोल्यूट कर्क रेखा पर होगा तो बिल्कुल परछाई होगी ही नहीं। कौन से गांव में ऐसा होगा? तो एक गांव है इस कर्क रेखा पर स्थित, याद रखोगे छींच। कौन सा गांव है? छींच गांव। ये तहसील याद रखोगे बागीदोरा। कौन सी तहसील है? बागीदोरा। जिला याद रखोगे बांसवाड़ा। तो कौन से गांव में आपकी परछाई आपका साथ छोड़ देगी? छींच गांव में। कौन सी तहसील? बागीदोरा। कौन सा जिला? बांसवाड़ा। इसके अलावा और कोई अक्षांश पर प्रश्न राजस्थान में नहीं बन सकता। क्लियर? समझ में आया? ईमानदारी से, कोई डाउट नहीं है? ओके साहब, ये तो ले लिया था आपने। इसके बाद हम बाद में ये काम का डायग्राम है अपना, ठीक है, इसको खींचना, जल्दी से खींचो जिसको लेना है। मैं नंबर डाल देता हूं, ये सारे डायग्राम नोटबुक में बनेंगे, है ना? हाँ, अभी खींच के रख लेना, फिर मैं बता दूंगा यहां पर ये बनाना है लिखाने के बाद। पीडीएफ मिलेगी, बिल्कुल मिलेगी, लेकिन किसी को आवश्यकता है कि नहीं अभी तो क्लास में बनाने के लिए खींच लो, फिर डिलीट करते जाना। इनकी पीडीएफ मिलेगी, कोचिंग का टेलीग्राम चैनल है वहां मिल जाएगी आपको, ठीक है ना, उस पर मिल जाएगी, ज्वाइन कर लेना, उसका बार कोड लगा देंगे बाहर। हटा दें इसको सभी लोग। नंबर टू कंप्लीट ना, ये तो रहने दो, कोई नहीं, ये इंपॉर्टेंट है, ये सबसे इंपॉर्टेंट है, हटा दें।
चलिए, ये आपका सबसे काम का राजस्थान से रिलेटेड, ठीक है सर, बातें समझ में आई है? तो एक बार इन डायग्राम को गौर से देखना, नेक्स्ट क्लास में एक बार और समझाता जाऊंगा और लिखाता जाऊंगा मैं, ठीक है? ओके सर, ठीक सर, थैंक यू। मेरा नाम डॉक्टर राजेंद्र सिंह राठौड़ है, ठीक है, और आपके यहाँ पर ज्योग्राफी पढ़ाएंगे हम, ठीक है। मैं कहाँ से हूँ? ठीक है, बहुत लंबे समय मैंने उत्कर्ष पढ़ाया है, बहुत लंबे समय तक, फिर कुछ दो साल मिशन पढ़ाया था, उदयपुर से बिलोंग करता हूँ, ठीक है। एज ए गवर्नमेंट सर्विस में प्रिंसिपल हूँ और।